Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
इस वीडियो में हम जानेंगे vivo के phone में keyboard का कलर कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम kibod को देखते हैं। तो आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर ये सिंपल कलर है, तो हम इसे चेंज करेंगे। तो उसके लिए आपको phone की सेटिंग में जाना होगा। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको सिस्टम मैनेजमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको लैंग्वेज एंड इनपुट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको g kibord पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको थीम पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको शो मोर पर क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पर कई सारे कलर मिल जाएंगे। तो जैसे हम इस लाल कलर पर क्लिक करते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पर ये बॉर्डर का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर हम इसे बंद करेंगे तो हमारा keyboard कुछ ऐसा दिखेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, बंद करने पर ये सिंपल हो जाता है। तो अभी हम इसे चालू ही रहने देते हैं। उसके बाद आपको अप्लाई पर क्लिक करना होगा। तो अभी हम फिर से keyboard को देखते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कलर लाल हो चुका है। ऐसे ही आप कोई भी कलर को सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है जिससे आप अपने गैलरी के फोटो को भी keyboard में लगा सकते हो। तो उसके लिए आपको ऊपर प्लस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको ऊपर तीन डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नीचे गैलरी पर क्लिक करना है और कोई भी फोटो सिलेक्ट करना होगा। तो जैसे हम इस फ्लावर को लगाते हैं तो आपको इस फोटो पर क्लिक करना है और यहाँ से इसे क्रॉप करना होगा। आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इसका ब्राइटनेस लेवल सेट करना होगा कि आपको इस फोटो को कितना दिखाना है। तो अभी हम इसे फुल कर देते हैं। उसके बाद आपको डन पर क्लिक करना होगा और यहाँ अप्लाई पर क्लिक करना है। तो अभी हम फिर से keyboard को चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये फोटो यहाँ पर आ चुका है। तो बस इस वीडियो में इतना ही।